हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, रोज़ की तरह आज हम आपके लिए एक बहुत ही खास टॉपिक लेकर आए हैं। आज हम आपको झाड़ू से जुड़ी कुछ समस्याओं और समाधान के बारे में बताएंगे। vastu के अनुसार सूर्यास्त के बाद यानी शाम के समय झाड़ू नहीं लगानी चाहिए, इससे आर्थिक परेशानी होती है। उत्तर भारत के कई क्षेत्रों में मान्यता है कि झाड़ू को कभी भी घर के बाहर या फिर छत पर नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से चोरी की वारदात होने का भय रहता है। झाड़ू को हमेशा लिटा कर रखना चाहिए। झाड़ू को खड़ा करके रखने से घर में क्लय होना माना जाता है। maa laxmi की कृपा पाने के लिए मुख्य दरवाजे के पीछे एक छोटी सी झाड़ू लटकानी चाहिए। ऐसा करने से आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी। साथ ही गाय या फिर किसी अन्य जानवर को कभी भी झाड़ू से नहीं मारना चाहिए, यह अशुभ माना जाता है। इससे माता लक्ष्मी रुष्ट भी हो जाती हैं। झाड़ू को हमेशा साफ रखें और उसे गीला ना छोड़ें अथवा पुरानी हो चुकी झाड़ू को कभी भी घर के बाहर बिखराकर ना फेंकें और ना ही इसे जलाएं। इससे घर का vastu खराब होता है और घर की सुख शांति चली जाती है और नकारात्मक ऊर्जाओं को आवास हो जाता है। पुरानी हो चुकी झाड़ू को किसी एकांत जगह पर या ज़मीन के नीचे दबा देना चाहिए। झाड़ू और कूड़ेदान को कभी भी ईशान कोण यानी कि उत्तर पूर्वी कोने में ना रखें। ऐसा करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा बढ़ती है, साथ ही घर में बरकत भी नहीं हो पाती है। अगर घर परिवार के लोग शुभ कार्य से बाहर जा रहे हो तो उनके जाने के बाद झाड़ू नहीं लगानी चाहिए। मान्यता अनुसार ऐसा करने से बाहर गए व्यक्ति को असफलता देखनी पड़ती है। तो दोस्तों, ये हमने आपको vastu के अनुसार झाड़ू से जुड़े कुछ उपायों के बारे में बताया। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।